हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए algebraic expression एक्सरसाइज 9.1 से क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। इस क्वेश्चंस में हम देखेंगे कि कैसे दो या दो से ज़्यादा algebraic expressions को हम ऐड करते हैं। तो algebraic expressions के एडिशन को सही से समझने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं हम, ठीक है। तो जैसे कि हमारे पास एक क्वेश्चन है ऐड द फॉलोइंग, ठीक है। एक एक्सप्रेशन है हमारे पास A B minus B C, दूसरा एक्सप्रेशन है B C minus C A, तीसरा एक्सप्रेशन है C A minus A B. तो यहाँ पर तीन एक्सप्रेशन हैं, काफ़ी छोटे छोटे हैं, ठीक है। तो अपने बाकी की वीडियोज में मैंने बताया है कि algebraic expressions का एडिशन या सब्ट्रैक्शन हम दो मेथड से कर सकते हैं। कितने? दो। पहला हम यहाँ पर बाय कॉलम मेथड से सॉल्व कर सकते हैं और दूसरा बाय हॉरिजॉन्टल मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं इसमें आपको दोनों मेथड करके बताऊंगा कि हॉरिजॉन्टल मेथड से कैसे करेंगे और कॉलम मेथड से कैसे करेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरू करेंगे बाय कॉलम मेथड, ठीक है। तो कॉलम मेथड में क्या होगा, देखो एडिशन में हमें कुछ भी नहीं देखना होता है, जो पहले इक्वेशन है उसको ऊपर राइट कर दीजिए। अब दूसरा जो है उसको देखना है। जैसे अगर मान लीजिए कि कोई टर्म है ए बी है तो ए बी के नीचे ए बी ही आना चाहिए, मतलब लाइक टर्म के नीचे ही लाइक टर्म आना चाहिए। अगर अनलाइक टर्म है तो उसको हम आगे लिखेंगे। तो हम ए बी ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर ए बी नहीं है, हाँ लेकिन बी सी है। तो देखो इसमें यहाँ पर क्या है, बी सी है, इस बी सी को बी सी के नीचे राइट कर देंगे, साइन प्लस है। अब सी ए देखिए यहाँ पर सी ए नहीं है तो सी ए को हम इधर बगल में राइट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर सी ए है तो सी ए के नीचे हम सी ए राइट करेंगे, ये तीसरा है हमारा, और ए बी के नीचे हम माइनस ए बी राइट करेंगे। तो देखो ए बी यहाँ पर है, ठीक है। आपको ये चीज़ श्योर कर लेनी है कि अगर यहाँ पर ए बी है तो हम ए बी के नीचे ही ए बी वाला टर्म राइट करेंगे, उसके अगल बगल नहीं राइट कर सकते। अब यहाँ पर बी सी है तो बी सी के नीचे बी सी वाला, सी ए है तो सी ए के नीचे सी ए वाला, उसका साइन जैसे रहेगा वैसे, तो जैसे माइनस साइन है माइनस साइन। अब इतना अगर हमने कर लिया तो हमें क्या करना है, सिंपली ऐड कर देना है। तो आप देखो इसके पास लिखा नहीं लेकिन प्लस साइन है, plus one A B minus one A B ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में अब माइनस बी सी और प्लस बी सी ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा। आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे जो सी ए है वो माइनस है, ये वाला, तो ये भी क्या हो जाएगा माइनस।
और माइनस होने की वजह से क्या हो जाएगा, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्लस है। तो इस प्रकार से आपको zero plus zero plus zero आपको क्या मिलेगा आंसर में, ज़ीरो मिलेगा। यानी कि इसका जो एडिशन होगा वो कितना होगा, ज़ीरो। तो ये तो हमारा बाई कॉलम मेथड से आंसर आया। अब हम बाई हॉरिजॉन्टल मेथड से देखते हैं क्या यही आंसर आएगा। बाई हॉरिजॉन्टल मेथड, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल मेथड में देखिए आपको क्या करना है भाई, एडिशन करना है किसका, इसका। तो सबसे पहले आप इसको राइट कर लीजिए ए बी प्लस बी सी एक ब्रैकेट में, sorry A B plus B C नहीं, A B minus B C है, ठीक है। और एडिशन के लिए प्लस साइन, फिर आप राइट कर लिए B C minus C A bracket और एडिशन के लिए प्लस साइन। अगला राइट करना है आपको C A minus A B. तो जब इस प्रकार से हम करते हैं तो इसको कहते हैं हॉरिजॉन्टल मेथड, मतलब एक लाइन में पूरी इक्वेशन चलती है। अब इन ब्रैकेट्स को खोलेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा A B minus B C plus B C minus C A plus C A minus A B. क्या कर रहे हैं हम, एडिशन कर रहे हैं। तो देखो अब क्या होगा कि जैसे ये प्लस ए बी है और यहाँ पर माइनस ए बी है, ये वाला इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पे माइनस बी सी है और यहाँ पे प्लस बी सी है, ये वाला इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर माइनस सी ए है और प्लस सी ए है, ये वाला इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसका एडिशन में आंसर क्या आएगा हमारा, ज़ीरो आएगा। तो आप चाहे कॉलम मेथड करो या फिर चाहे हॉरिजॉन्टल मेथड करो, कोई एक ही आपको करना है या फिर क्वेश्चन में जो बोला गया है। तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक तो कर ही दें, सब्सक्राइब भी कर दें, शेयर जरूर कर दें। कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। Thank you class.